नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और पढ़ाई भी कर रहे होंगे, क्योंकि ALP की जो अभी railway ने नोटिफिकेशन भेजा था या जो लेटर भेजा था उसमें जो ट्रेड है वो डिसाइड की थी। तो अगर नहीं भी पढ़ रहे हो तो पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि railway जब चलती है तो मालगाड़ी की तरह चलती है और दौड़ती है तो वंदे भारत की तरह दौड़ती है। तो आपको समय नहीं मिलेगा कि कब नोटिफिकेशन आया, कब एग्जाम लग गया, तो आप प्रैक्टिस स्टार्ट कर दें। ये वीडियो इस पर्पज़ से मैं बना रहा हूँ कि बहुत से लोगों का इंस्टाग्राम पे भी मैसेज आ रहा था और कमेंट भी आ रहे थे कि ट्रेनिंग के दौरान Salary कितनी मिलती है। तो अभी तक इस टॉपिक पर मैं वीडियो इसलिए भी नहीं बना पा रहा था क्योंकि जो हावड़ा डिवीज़न है इसमें जो ट्रेनिंग की स्लिप आती है उसमें कहीं भी नाम मेंशन नहीं होता है। ये एज ए स्टाइपन के तौर पर आती है, इस वजह से वीडियो नहीं बना पा रहा था। फिर हमारे ही साथ ट्रेनिंग की हमारे ही बैच के हैं सुजीत यादव, जो उनका डिवीज़न आसनसोल है, तो उनसे मैंने रिक्वेस्ट की, बहुत अच्छे दोस्त भी हैं, तो उन्होंने अपनी Salary स्लिप भेजी है। उसको मैं आगे आपको दिखा रहा हूँ कितना कैसा मिलता है, पूरी डिटेल है विथ नेम सहित। ट्रेनिंग की Salary की डिटेल बताने से पहले कुछ चीज़ें मैं और और क्लियर करना चाहता हूँ। जैसे आप सोचते होंगे कि जो पैसा आता है तो पूरा बच जाता है, तो बचता नहीं है। आपको जो हॉस्टल का खर्चा है वो नहीं देना पड़ता है, लेकिन आपका जो खाने का खर्चा है, तो कहीं हम लोगों ने तीन जगह ट्रेनिंग की है, आसनसोल में इलेक्ट्रिक की, जमालपुर में डीजल की और भूली में की थी हम लोगों ने सिग्नल की। तो हर जगह खाने का अलग अलग खर्चा है, कहीं पे 230 है, कहीं पे 240 है, कहीं कहीं पे 270 है। इसमें आपका नाश्ता भी इंक्लूड होता है, खाना भी होता है, लंच भी होता है, डिनर सब इंक्लूड रहता है और चाय बिस्किट भी इंक्लूड रहता है। तो यही अमूमन खर्चा होता है। आप उसके बाद आप कहीं घूमने जाएं या कुछ भी करें, वो अलग से खर्चे आपके हो गए। और Salary हमें जो मिलती है वो मैं आपको स्लिप दिखा रहा हूँ।
ऊपर से लेफ्ट हैंड से आप देखिए, जिसपे नाम लिखा है सुजीत यादव, डिजिग्नेशन या पदनाम ALP, विभाग इलेक्ट्रिकल अलॉट हुआ है, स्टेशन डीडीजी है, बिल यूनिट छुपा दिया है क्योंकि उससे कोई मतलब नहीं है। और लीव बैलेंस 1/11/2023 तक का है। नीचे आइए ड्यूटीज़ डे, इसमें 30 है, मतलब 30 वर्किंग डे है। ग्रास पे 33,771 है। उसके बाद नीचे आइए तो इसमें दिख रहा होगा बेसिक पे, तो बेसिक पे है 19,900। फिर डियरनेस अलाउंस है, इसको डीए भी बोलते हैं, ये 11,900 आया है। और ट्रांसपोर्ट अलाउंस टीए बोलते हैं, ये 1971 है। तो अब आपको चलते हैं, हाँ ऊपर से डेट ऑफ बर्थ ये छुपा दिया है मैंने। डेट ऑफ ज्वाइनिंग तीन सात दो हज़ार तेईस को हो, ये जब ट्रेनिंग हुई थी, ट्रेनिंग जिस दिन से हम लोगों की स्टार्ट हुई थी वो तीन सात दो हज़ार तेईस से है। और ये लेवल टू है, जो ALP की पोस्ट है वो लेवल टू में आती है। बेसिक पे है उन्नीस हज़ार नौ सौ और जो इंक्रीमेंट डेट है, मतलब हम लोगों का जो इंक्रीमेंट होगा वो एक सात दो हज़ार चौबीस को होगा। लैब जीरो है, डब्ल्यू पी डेट जीरो है। टोटल रिकवरीज, कुल कटौतियाँ भी इसमें जो की गई हैं वो दो हज़ार इक्यासी रुपये काटे भी गए हैं। और ओवर पेमेंट ऑफ डीए, जो उस बार था डीए का पेमेंट वो ज़्यादा आ गया था, मेरा भी ज़्यादा आया था तो उसमें काट लिया गया है, तो उन्नीस सौ बाईस रुपये ये कट गए हैं अब की, नहीं थोड़ी Salary और ज़्यादा होती। और railway एम्प्लॉयज इंश्योरेंस स्कीम, जो इंश्योरेंस हम लोगों का होता है वो नौ रुपये काटे हैं। और प्रोफेशनल टैक्स बंगाल एक सौ पचास रुपये कटा है। ये जो एक सौ पचास रुपये आप देख रहे हैं तो ये जो वेस्ट बंगाल सरकार है उसको जाता है एक सौ पचास रुपये railway की तरफ से हर एम्प्लॉय का। अब हर एम्प्लॉय का तो पता नहीं, लेकिन हम लोगों का हर जो जितने लोग थे उनमें से एक सौ पचास रुपये कटा था। ये शायद सरकार को, यहाँ की सरकार को जाता है, तो एक सौ पचास रुपये हम लोगों के ये कट गए। तो अब इसके बाद देखना होगा, इस पर आ रहा है शुद्ध ऊपर क्या है, पीएफ अकाउंट नंबर, ये मतलब का नहीं, आपका पेमेंट मोड भी आपके मतलब का नहीं, बैंक इन्होंने एसबीआई शायद लगा रखी है, एफएससी भी, अकाउंट नंबर भी मतलब का नहीं, पैन भी मतलब का नहीं। अब देखते हैं नेट पेमेंट, जिसको शुद्ध वेतन कहते हैं, जो कट पिट के मिली है, मतलब इन हैंड जिसे बोलते हैं, तो वो आई है इकतीस हज़ार छः सौ नब्बे। तो यही आती है, कभी उनतीस हज़ार, कभी तीस हज़ार, कभी इकतीस हज़ार, इस तरीके से वेरिएशन होता रहता है। लेकिन इतनी Salary आती है कि आपका जो खर्चा वर्चा है सब आराम से चलता रहेगा और आपके मतलब आप ट्रेनिंग के समय एंजॉय करते रहेंगे, घर से आपको नहीं लेना पड़ेगा। और आप हो सकता है कुछ बहुत घर में अगर आप बचत कर भी लेते हैं तो घर में कुछ बहुत आप किसी की भी मदद भी कर सकते हैं। वैसे भी बहुत खर्चे और अदर से भी होते हैं, कभी कोई किताब लेनी, कभी कोई कॉपी लेनी है, फ़ोटो कॉपी करानी है, कहीं दूसरी जगह गए मौसम कैसा है, ठंड कपड़े वगैरह, क्योंकि उतनी तैयारी से आदमी घर से आता नहीं है, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो पर्याप्त पेमेंट है, ट्रेनिंग वगैरह इतनी मिल रही है तो कोई बुरा नहीं है। तो ये पेमेंट का रहा, आप लोगों के बहुत कमेंट आ रहे थे तो इस पर हमें वीडियो बनाना पड़ा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे, व्यू तो अच्छे खासे आते हैं लेकिन सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं, तो आप लोग सब्सक्राइब करें और दोस्तों तक शेयर करें। Thank you.